नमस्कार दोस्तों सुवागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल टोटल ग्यानमी दोस्तों आज की इस वीडियो में आचारे चंड के जी ने बताया है कि अगर महिलाओं की एक चीज पुर्ष गलती से भी उतार देता है तो इसका भिहानक रूप आपको बरबाद करतेगा जी हाँ दोस्तों महिलाओं की यह चीज उतारना बहुत शर्म की बात मानी जाती है दोस्तों आप सुनकर हैरान हो जाओगे और आपके रोंग टेखड हो जाएंगे दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो घंटी का बटन इसे दबाकर आल नोटिफिकेशन ओन कर दें ताकि आप ऐसी ही ज्यानवर्धक वीडियो सबसे पहले देख सकें तो चलिए दोस्तों आज का ग्यानवर्धक वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों हिंदुस्तान दुनिया में एक मात्र ऐसा देश है जहां पर महिलाओं को देवी का दर्जा दिया जाता है और मालक्षमी करू माना जाता है महिला किसी भी घर में खुश्या लाने की सबसे बड़ी वजह होती है और महिलाओं ही किसी घर को स्वर्ग या नर्क में बदल सकती है आपकी जानकरी के लिए बता दें कि एक औरत के भीतर ऐसे अनमोल गुण होते हैं जिसकी कोई कलपना में नहीं कर सकता ऐसे में हम आपको महिलाओं के बारे में कुछ ऐसी बातें बताने वाले हैं जिसे किसी भी पुर्ष को उनकी है एक चीज कभी नहीं उतारना चाहिए ऐसा करना उनके लिए बहुत शरम की बात मानी जाएगी ऐसी गलती आप भूल कर भी कभी ना करें दोस्तो सबसे पहले आपको बता दू अगर आप महिला का सम्मान करते हैं या उसकी थोड़ी सी भी इज़त करते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और महिलाओं का सम्मान बढ़ाएं दोस्तो अनलाइक करने वाला व्यक्ति दुनिया का सबसे बड़ा अपराधी और पापी माना जाएगा दोस्तो महिला की वह चीज कोई और नहीं बलकि महिला की इज़त है ऐसे में किसी भी व्यक्ति को कोई अधिकार नहीं बनता कि वह महिला की इज़त को उतारना शुरू कर दे सास्त्रों में लिखा गया है कि जहां नारी जाती का अपमान होता है तो वहाँ पर उसी क्षण पूरी मानवता शरमसार हो जाती है संसार बरबादी का रूप लेता है किसी भी व्यक्ति को बार बार महिलाओं को किसी के कदमों में नहीं चुकाना चाहिए इससे देवी का अपमान होता है अगर आपको लगता है महिलाओं को नीचा दिखाना आपकी विजए होगी तो आप उस जगह गलत होंगे दोस्तो भगवान शिरीकर्शन जी कहते हैं जो इस्त्री का सम्मान ने कर सका वह अपने परिवार और धर्म का क्या सम्मान करेगा ऐसे में आचारे चान के जी कहते हैं कि किसी इस्त्री को गाली देना पूरे संसार को गाली देने के बराबर माना जाता है क्योंकि इस्त्री सरवस्रेश्ट औरत पुजने मानी जाती है दोस्तो इस्त्री जाती परगती का रूप होती है इसका अपमान मानमता को थेस पहुंचाने की बराबर होता है सास्त्रों में कहा गया है इस्त्री को नीचा दिखाकर जब कोई पुर्ष आगे बढ़ता है तो उसी क्षण नरक की और वह तुरंत बढ़ जाता है इसलिए आप ऐसी गलती कभी ना करें नारी जाती का सम्मान करना सरवस्रिष्ट उत्तम है और आप अपने पापों से मुक्ती पा सकते हैं दोस्तो अगर आप अपने धर्म को थोड़ा सा भी प्रेम करते हैं तो नारी जाती के लिए एक लाइक जरूर कीजी ऐसे में जो नारी जाती का सम्मान ना कर सका वह अपनी मां का और अपनी बहन का क्या सम्मान करेगा तो दोस्तो यह तो था नारी जाती की इज़त करने वाला वीडियो दोस्तो अगर आप नारी जाती का सम्मान करोगे तो इसमें आप कई फाइदा है दोस्तो इस बात पर आप विचार कीजिए और नारियों का आज से सम्मान करना शुरू कर दीजिए वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक जरूर कीजिएगा चैनल को सबस्क्राइब करें ताकि आप रोजाना ऐसी ग्यानवर्तक वीडियो सबसे पहले देख सकें